डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है Earth Observation Satellite. हालिया खबरों के अनुसार ISRO के Earth Observation Satellite यानी EOS-8 को 15 अगस्त को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित किए जाने की उम्मीद है। चलिए अब जानते हैं Earth Observation Satellite यानी EOS के बारे में। Earth observation satellite remote sensing तकनीक से लैस उपग्रह होते हैं। यह पृथ्वी की भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रणालियों के बारे में जानकारी संग्रह करते हैं। Earth Observation Satellite को सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में तैनात किया जाता है। चलिए अब जानते हैं Earth Observation Satellite-8 यानी EOS-8 के बारे में। इसे लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी sslv D3 द्वारा प्रक्षेपित किया जाएगा। इसे microsat slash I M S one bus पर बनाया गया है। यह तीन पेलोड ले जाता है: electro optical infrared payload, global navigation satellite system reflectometry payload, S I C U V dosimeter. चलिए अब जानते हैं EOS-08 mission के उद्देश्य। माइक्रो सैटेलाइट को डिजाइन करना और उसका विकास करना, माइक्रो सैटेलाइट बस के साथ संगत पेलोड उपकरणों का निर्माण करना, भविष्य के परिचालन उपग्रहों के लिए आवश्यक नई प्रौद्योगिकियों को शामिल करना। इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड पेलोड के बारे में, इसे मिड वेव IR यानी MWIR और लॉन्ग वेव IR band में रात एवं दिन दोनों समय में चित्र लेने के लिए डिजाइन किया गया है। यह उपग्रह आधारित निगरानी, आपदा निगरानी, पर्यावरण निगरानी, आग का पता लगाने, ज्वालामुखी गतिविधि अवलोकन तथा औद्योगिक एवं विद्युत संयंत्र आपदा निगरानी जैसे कार्य करेगा। Global navigation satellite system reflectometry payload के बारे में, यह समुद्री सतह, वायु विश्लेषण, मृदा नमी आकलन, हिमालय क्षेत्र में क्रायोस्फीयर अध्ययन, बाढ़ का पता लगाने और अंतर्देशीय जल निकायों का पता लगाने जैसे अनुप्रयोगों के लिए GNSSR आधारित रिमोट सेंसिंग का उपयोग करने की क्षमता को प्रदर्शित करता है। चलिए अब जानते हैं SIC UV dosimeter के बारे में। यह गगनयान मिशन में क्रू मॉड्यूल के व्यूपोर्ट पर यूवी विकिरण की निगरानी करता है। अंतरिक्षयान का मिशन जीवन एक वर्ष है। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित प्रश्न पर विचार कीजिए। एक, Earth Observation Satellite-8 का प्रक्षेपण ISRO द्वारा किया जाएगा। दो, EOS-8 लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान D3 द्वारा प्रक्षेपित किया जाएगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।